हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह एक वीडियो और, तो आज का जो हमारा वीडियो है गाइज, आज मैं करने वाला हूँ वीवो के फ़ोन नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड। वीवो का मैं आपको मॉडल बता देता हूँ, नेटवर्क से रिलेटेड मैं आपको यहाँ पे एंडलेस बताने वाला हूँ गाइज। तो वीडियो को लास्ट टाइम तक जरूर देखिएगा। मैं आपको यहाँ पे कोई भी वीडियो जो होती है गाइज, ऐसा नहीं होता है कि ये कर लो वो कर लो तो हो जाएगा, नहीं। ये मैं आपको जो वीडियो बनाता हूँ गाइज, तो ये आपको एंडलेस बनाता हूँ कि जिससे आपको ए टू जेड अगर आप वीडियो को मेरी प्रॉपर पूरा देखते हो तो आप जो भी सोल्यूशंस के वीडियो आप देखते हो आप उसका पूरा सोल्यूशंस आप कर सकते हो, क्योंकि ये टेक्निकल लाइन है गाइस, कहीं से भी फॉल्ट हो सकता है। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं देर न करते हुए फटाफट। छोटा सा, अगर आपने वीडियो में हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे नए Notification आपको मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये हमने बोर्नियो एक प्लेटफॉर्म है जो कि ले तो सभी लेते हैं पर इसको समझ नहीं पाते। मैं यहाँ पे पूरा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि इस बोर्नियो में, इस हार्डवेयर सॉल्यूशंस में आपको क्या-क्या चीज़ें चेक करनी है जिससे आपका यहाँ पे फॉल्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ गाइस, अगर आपका नो सर्विस आ रहा है तो यहाँ पे आप आर एफ आई सी पे काम करेंगे। अगर आपका नेटवर्क ही नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी कुछ नहीं आ रहा है, तो आप पी एफ ओ पे काम करेंगे। सबसे पहला कंसेप्ट समझना हमारा यही होता है गाइस। तो वीडियो को लास्ट टाइम तक जरूर देखिएगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपका नो सर्विस का मैसेज आ रहा है तो यहाँ पे आप आर एफ पे भी चेक कर सकते हैं। सबसे पहला आपको आर एफ चेक करना है, उसके बाद ही आपको स्टेप बाय स्टेप बढ़ना है। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट आर एफ पे ना जा करके हम यहाँ पे चलेंगे आपको स्टेप बाय स्टेप शुरू से लेकर के लास्ट तक। तो चलिए फटाफट सबसे पहले आपको जो ये एंटीना होता है, जैसा कि आप सब भी जानते हैं, यहाँ पे ये एंटीना में आपको यहाँ पे सबसे पहले चेक कर लेना है ये जो आपकी सप्लाई दिख रही है, क्योंकि हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। अगर आपका आरएफ केबल जो होता है गाइस, जैसा कि आप जानते हैं यहाँ पे आरएफ केबल वो जो होता है, यहाँ पे आरएफ केबल लगा रहता है, एक बार आप वो भी चेक कर सकते हैं क्योंकि उसके कारण भी नहीं आता है। तो फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं जो एंटीना है यहाँ तक आपकी कंटिन्यूटी आनी चाहिए। ये आपका स्टार्टअप पॉइंट मतलब एंड पॉइंट हो गया, आईसी का आउटपुट हो गया यहाँ पे, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो चलिए इस एंटीना से आप ये जो लाइन देख रहे हैं, यहाँ पे जो आईसी लगी हुई है, इस आईसी को आप बाईपास भी कर सकते हैं गाइस। मैं फिर से बता दूं आपको, इस यहाँ तक आपको रीडिंग, आपको बीप मिलनी चाहिए। आपको यहाँ पे सीधा और सीधा इस लाइन में आपको बीप ढूंढना है, आपको यहाँ पे कोई भी कंपोनेंट को फाइंड आउट नहीं करना है। मैं यहाँ पे आपको जल्दी जल्दी बता दूंगा कि आपको क्या चीज़ें करनी है यहाँ पे गाइस। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले ये जो आईसी है, जो आप ये बोर्ड देखोगे, ये जो मॉडल है Y ninety one, Y ninety three, Y ninety five Qualcomm C P U, ये मीडियाटेक सी पी यू नहीं है गाइस, ये है आपका क्वालकॉम सी पी यू। तो ये वीवो का Y ninety one, Y ninety three, Y ninety five से रिलेटेड अगर आपके पास ये तीन मॉडल आते हैं, इससे रिलेटेड आपका नेटवर्क फॉल्ट आता है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपका हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा।
चलिए, तो ये फिल्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आईसी जो लगी है तो इस आईसी की इस पॉइंट से लेग आईसी लगी हुई है और यहाँ एंटीना तक आपको बीप ढूंढना है। अगर नहीं आता तो देख सकते हैं सीरीज में एक रजिस्टर लगा है, अगर ये रजिस्टर भी ओपन हो जाएगा तो गाइज हमारा यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे इस आईसी से और यहाँ तक आपको कंटिन्यूटी चेक कर लेना है। ओनली नेटवर्क सेक्शन में आपको बीप ढूंढना है, क्योंकि बीप से ही आप ट्रेस कर सकते हो। वोल्टेज भी मैं बताऊंगा, पहले आपको ट्रेसिंग कर लेना है, ट्रेसिंग के बाद आपको करना है वोल्टेज फाइंड आउट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जाएंगे, आप देख सकते हैं पीएफओ तक आपकी यहाँ पे कंटिन्यूटी आनी चाहिए। फिर से आपको एंटीना मिल रहा है, यहाँ पे दो एंटीना मिले हुए हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस। तो आपको क्या करना है, आपको डायरेक्टली ये देख सकते हैं यहाँ पे जो टिप्स आपका दिखाई दे रहा है, यहाँ के टिप्स से ये आपका देख सकते हैं पीएफओ से आप यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे डायरेक्ट। आप यहाँ से और यहाँ तक कंटिन्यूटी चेक कर लें। अगर आपकी कंटिन्यूटी आ रही है तो ट्रैक हमारा सही है, ट्रैक हमारा कोई भी मिसिंग नहीं है गाइस। तो अगर आप यहाँ पे सबसे पहले आपको ट्रेसिंग कर लेना है फुल एंटीना से आईसी तक, तो अगर इसके बीच में ये भी ओपन हो जाएगा तो क्योंकि यहाँ पे भी कॉइल या रजिस्टर लगा रहता है, अगर ये भी ओपन हो जाएगा तो आपका यहाँ पे पास नहीं होगा, एंटीना लाइन हमारी पास नहीं होगी गाइस। तो देख सकते हैं यहाँ पे सीरीज पैरेलल सारे कंपोनेंट लगे हैं। आपको ये चीज़ बेसिक नहीं देखना है, आपको ये देखना है कि आपका ये जो पॉइंट है इस टिप से और यहाँ तक बीप आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर ये बीप आ रहा है तो मतलब हमारे ट्रैक सही है। अब जब ट्रैक सही है गाइस तब हमें क्या चीज़ चेक करना है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करना है चार वोल्ट। आप देख सकते हैं रेड वाले जो आइकन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये जो लेग हमारी जो आईसी है यहाँ पे नोज कट ये दिखाई दे रहा है, नोज कट के हमारा इधर आप आईसी का ये पूरा स्ट्रक्चर बोर्ड है जैसा कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चार वोल्ट फाइंड करना है। अगर ये चार वोल्ट भी नहीं मिलेगा तो हमारा नेटवर्क सेक्शन एक्टिव नहीं होगा गाइस। तो आपको सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे चार वोल्ट चेक करना है। पहले आपको क्या चेक कर लिया आपने गाइस, सबसे पहले हमने अपना ट्रैक चेक कर लिया एंटीना से लेकर के आईसी के इस पैड तक कि हमारी बीप आ रही है कि नहीं। अगर आ रही है तो ट्रैक ओके है। उसके बाद सेकंड में आपको चेक करना है वोल्टेजेस चेक करना है गाइस। वोल्टेज जो चेक करना है सबसे पहले इस वाले पीएफओ पे चेक करना है, फिर आपको यहाँ पे फोर जी पीएफओ पे भी चेक करना है। तो पहले मैं आपको बता दूं, ये जो कैपेसिटर दिखाई दे रहा है इस कैपेसिटर पे आपको चार वोल्ट आना चाहिए। नहीं आ रहा है तो आप बीबेट या बीपीएच लाइन से डायरेक्टली आप यहाँ पे चार वोल्ट दे सकते हैं। तो अगर आप वोल्टेज नहीं आ रहा है तो भी हमारा ये प्रॉब्लम होता है, नेटवर्क आपका कभी भी नहीं बनेगा। तो आपको यहाँ पे चार वोल्ट दे देना है अगर वोल्टेज नहीं आ रहा है तो। अगर यहाँ पे आ रहा है और फिर आपको सेकेंडरी फटाक से चेक कर लेना है कि इस वाले कैपेसिटर पे भी चार वोल्ट आना चाहिए, क्योंकि हमारा जो ये आईसी है फोर जी आईसी, यहाँ पे भी आपका चार वोल्ट आना चाहिए। अगर ये दोनों ही आ रहा है तो आपका नेटवर्क प्रॉपर बना लेगा गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये आपकी ट्रैक हो गई और ये आपका ट्रैक जब आपने चेक कर लिया, वोल्टेज भी चेक कर लिया गाइस, उसके बाद ये सारा सेक्शन ओके होता है। बाकी का ये बहुत ही कम सीपीयू की जो लाइनें होती है बहुत ही कम ब्रेक होती है गाइस, मैं आपको बता दूं। फिलहाल आपको जो ये चीज़ चेक करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी सीरीज में कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे आर एक्स और टी एक्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ये C P U four G सीपीयू से भी कनेक्टेड रहता है, फिर ये हमारा आरएफ से भी, जो हम कहते हैं डब्ल्यू टी आर गाइस, जिसको हम W T R, W T R बोलते हैं। तो बेसिकली ये सबसे पहले आपको ये चेक करना है नेटवर्क सेंसर से रिलेटेड। अगर आपका नो सर्विस आ रहा है तो सबसे पहले आप अपना लिस्ट चेक करिए कि आपका लिस्ट बन रहा है कि नहीं। लिस्ट नहीं बन रहा है तब जाके आप सीधा आएंगे नेटवर्क सेक्शन में और डब्ल्यू टी आर पे आपको आना है। अगर आपका क्वालकॉम सी पी यू है तो एस डी आर या डब्ल्यू टी आर हो सकता है, तो यहाँ पे लगा है W T R R F I C. तो अब इस आर एफ आई सी में सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे डायरेक्ट सोल्यूशन यहाँ पे देना चाहता हूँ गाइस। सबसे पहले आपको यहाँ पे इस आर एफ आई सी के पास आपको एक 1.8 और एक आपको 1 पॉइंट आपको वोल्टेज ढूंढना है गाइस। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास ये वाला मॉडल है तो इसके आर एफ आई सी के पास, डब्ल्यू टी आर के पास आपको ये जितनी दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपको 3 कैपेसिटर्स पे या एक कैपेसिटर्स पे हमारा 1.8 वोल्टेज आना चाहिए। अगर नहीं आ रहा है तो सीधा सीधा हम पावर पे काम करेंगे, या तो आप यहाँ पे 1.8 वोल्टेज दे सकते हैं। दूसरा आपको 1.8 चाहिए वी आर ई जी की लाइन जो हमें, ये भी हमारा आता है गाइज, ये आता है हमारा पावर से आता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर ये ट्रैक मिस हो जाएगा तो भी हमारा यहाँ पे वोल्टेजेस नहीं आएगा। तो एक बार आप यहाँ से उठाकर कंटिन्यूटी भी चेक कर सकते हैं। दोनों ही सप्लाईयों को इस कैपेसिटर से, इस कैपेसिटर से और इस कैपेसिटर से आप कंटिन्यूटी ले सकते हैं, और इस रजिस्टर से और यहाँ तक भी आप कंटिन्यूटी ले सकते हैं। मतलब हमें दो वोल्टेज सबसे पहले देखना है कि 1.8 और हमारा 1 पॉइंट वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है गाइस। अगर ये सबसे मेन होता है आपको देखना, अगर ये दो वोल्टेज आपको मिल रहा है गाइस, अगर ये दो वोल्टेज आपको मिल रहा है, सीधा और सीधा आपको यहाँ पे डब्ल्यू टी आर चेंज करना है, आर एफ आई सी को चेंज करना है गाइस। तो सिंपल और सिंपल सबसे पहला, अब मैं इसको हाईलाइट बता दे रहा हूँ कि ये जो आप सप्लाई यहाँ पे देख रहे हैं गाइस, ये जो आप सप्लाई है यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने आपको जो समझाने की कोशिश की है, अगर आप स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे तो 110% आपका नेटवर्क से रिलेटेड फॉल्ट फाइंड हो जाएगा। नो सर्विस आएगा तो सीधा आपको आना है डब्ल्यू टी आर के पास और ये वोल्टेजेस दो देखने हैं। अगर ये वोल्टेजेस यहाँ पे मिल रहे हैं, सीधा और सीधा आपको डब्ल्यू टी आर चेंज करना है, आपका नो सर्विस प्रॉब्लम हो जाएगा। अगर आपका नेटवर्क बिल्कुल ही नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप ट्रैक चेक करिए, आपका एंटीना से लेकर के इस आईसी तक बीप आना चाहिए। अगर आ रहा है तो फिर आपको सेकंड आपको यहाँ पे वोल्टेजेस चेक करने हैं कि यहाँ पे 4 वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है कि नहीं, यहाँ पे और इस कैपेसिटर पे 4 वोल्ट हमें मिल रहा है कि नहीं गाइस। तो अगर ये मिल रहे हैं तो फिर आपको एक बार ये आईसी भी लास्ट में चेंज कर देनी है और एक बार आपको फोर जी आईसी भी चेंज कर देनी है। आई होप ये आपका एंडलेस सोल्यूशन है गाइस, जैसा कि हमने यहाँ पे दिखाने की पूरी कोशिश की हुई है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो इसका 4 वोल्ट आ रहा है ये डीसी टू डीसी आईसी से आ रहा है, जैसा कि आप पे देख रहे हो। अगर ये इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं करना है गाइस तो आप ये जो 4 वोल्ट है आप ये कहीं से भी बी बैट से या तो डीसी टू डीसी आईसी से बीपीएच लाइन से यहाँ पे 4 वोल्ट आप दे सकते हो। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर और अगर कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड आपको जो स्टेप बाय स्टेप अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.